प्यारे तलबा, सुबह बखैर। ये वीडियो Class 8 का है और इस वीडियो में हम लोग सबक नंबर 20 पढ़ेंगे। सबक नंबर 20 का नाम है Chandni Raat. Chandni Raat सबक नंबर 20 का नाम है। ये मेहर हुसैन देहलवी का लिखा हुआ है। हसन, मेहर हसन देहलवी का लिखा हुआ नज़्म है। उनकी पैदाइश 1715 ईस्वी को और वफ़ात सत्रह सौ सत्रह सौ बहत्तर, सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हो गए। उर्दू के मशहूर शायर थे वो। सहरुल बयान उनकी लिखी हुई ऐसी मसनूवी है जिसकी वजह से उनका नाम उर्दू की तारीख़ में हमेशा ज़िंदा रहेगा। प्यारे बच्चों, सहरुल बयान को उर्दू की सबसे अच्छी मसनूवी माना जाता है। सहरुल बयान जो उनका लिखा हुआ था, लिखी हुई नज़्म है, वो सबसे अच्छी माना जाता है। ये मसनूवी 18वीं सदी में लिखी गई थी, लेकिन उसकी ज़बान और अंदाज़ बयान इतना अंदाज़ बयान इतना आसान था और दिलचस्प था कि लगभग दस सौ बरस गुज़र जाने के बाद भी उसकी मकबूलियत में कमी नहीं हुई। मेहर हसन को मंज़र निगारी में कमाल हासिल था। सबक Chandni Raat उसी मसनूवी का एक, एक इक़्तिबास है। इससे इसके अशआर में Chandni Raat का समा बड़ी खूबी से बयान किया है। कहते हैं वह छटकी वह छटकी हुई चांदनी जा बजा, वह जाड़े की आमद वह ठंडी हवा, वह निखरा फलक और माह का ज़हूर, लगा शाम से सुबह तक वक्त नूर। अजब लुत्फ़ था सैरे महताब का, कहें तू के दरिया था सैमाब का। बिछी हर तरफ चादरे नूर थी, यही चांदनी उसको मंजूर थी। वह सुनसान जंगल वह नूर कमर नूर कमर, वह बुराक सा हर तरफ दश्त वदर। वह उजला सा मैदान चमकती सी रेत, उगा नूर से चांद तारों का खेत। दरख्तों के पत्ते चमकते हुए, खुश व खार सारे झमकते हुए झूमते हुए झमकते हुए। दरख्तों के साये से मय का ज़ुहूर, गिरे जैसे छलनी से छन छन के नूर। शायर इससे कहता है, शायर कहता है कि आसमान साफ सफा और चांद हर तरफ अपनी रोशनी बिखेरता हुआ निकल आया, हर जगह नूर ही नूर है। और शायर ये भी कहता है सुबह तक रोशनी, सुबह शाम से सुबह तक रोशनी ही रोशनी बिखरी रह गई। चांद के सफ़र का अजीब मज़ा था। अगर ये कहा जाए कि ज़मीन पर ज़मीन पर चादर मुज़िम था तो गल, गलत न होगा। ऐसा लगता था जैसे हर तरफ रोशनी की चादर बिछी हुई थी और शहज़ादी को भी यही पसंद था, चाहती थी। Chandni Raat, और ये भी कहता है कि Chandni Raat जो पसंद शहज़ादी को यही पसंद थी Chandni Raat. फिर शायर कहता है कि दरख्तों के पत्ते से दरख्त, जो दरख्त के नीचे से घने हो, जो दरख्त के घने पत्तों के नीचे से जो रोशनी निकलती थी, ऐसा लगता था जैसे चलनी, यानी चलनी जो होता है ना, चलनी से छीन कर झनझन गिरती है, झनझन नूर गिरती है। यानी आप Chandni Raat में देखेंगे तो जो दरख्त के पत्तों के नीचे से दर घने दरख्त होते हैं और उस पर जो चांद की रोशनी पड़ती है और उसमें जो थोड़ा थोड़ा सुराख होता है पत्तों के ज़रिए हटा, उसमें से जब रोशनी निकलती है तो ऐसा लगता है जैसे चलनी जो होता है चलनी, तो उसमें आप डालेंगे कोई चीज़ की रोशनी डालेंगे तो कैसा रहेगा, जाली टाइप का, उसी तरह इसी को शायर ने बयान किया है। प्यारे बच्चों, ये आपका सबक नंबर बीस मुकम्मल हुआ। शुक्रिया।